Hello friends, welcome to my channel knowledge Guru Paul zero zero seven. तो आज का मैं जो वीडियो बना रहा हूँ ये उसी वीडियो का रिलेटेड ही वीडियो है। पिछले दिन मैं एक वीडियो बना के दिखाया था कि हम लोगों का जो PF डिडक्शन होता है, मतलब एम्प्लॉयर जो हम लोगों का सैलरी से या वेज से जो PF डिडक्ट कर लेते हैं, बट उसके बाद वो अगर PF डिपार्टमेंट में अगर जमा नहीं करते तो उसके लिए हम लोग कौन सा portal में कहाँ पे कंप्लेन करें PF डिपार्टमेंट का, तो उसी के बारे में मैं पिछले वीडियो में लाइव आप लोगों को दिखाया था। तो आज का वीडियो वही टॉपिक्स का है, मतलब वो अगर complaint registration हो जाता है तो वो complaint रजिस्टर्ड होने के बाद हम लोगों को क्या करना चाहिए। एक्चुअली मैं यहाँ पे बोलना चाहता हूँ कि अगर आपका complaint हो गया, complaint दर्ज करने के बाद आपके पास 24 आवर या तो 48 आवर्स के अंदर एक मैसेज आएगा जहाँ पे आपसे एक डिसीजन मांगा जाएगा। मतलब वहाँ पे final decision registration number so and so बोल के आपको दिखाएगा, मतलब आपका जो रजिस्टर्ड complaint जो था उसका नंबर के अगेंस्ट में एक लिंक भेजेगा। तो आप उस लिंक में भी क्लिक करके देख सकते हैं, या तो पिछले दिन मैं वीडियो में जो लिंक दिया था उसी लिंक में भी जाके आप अपना complaint जहाँ पे रजिस्टर्ड किए थे तो वहाँ पे जाके अपना स्टेटस देख सकते हैं। तो अगर आपके पास ऐसे मैसेज आ जाते हैं उसके बाद आप उस portal में जाइए, उस लिंक पे क्लिक करिए। करने के बाद जब अपना Registration id मतलब complaint id आप जब देंगे उसके बाद आपका सिक्योरिटी कोड, आपका मोबाइल नंबर देने के बाद एक ओटीपी आएगा, वहाँ पे येस नो मतलब आपके पास जो Registration id है आपसे पूछेगा कि आपका जो complaint है, हम लोग जो इस complaint को मतलब तहकीकात कर रहे हैं, मतलब इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, तो इसके लिए 3 दिन का आपके पास एक टाइम देगा, मतलब फाइनल डिसीजन सबमिट करने के लिए। आप उसमें कुछ कमेंट्स करके आप वहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। और उसके बाद आपको एक mail id देगा, उस mail id में मतलब आप जो काम में लगे हैं एम्प्लॉयर के पास, जिस ऑर्गेनाइज में काम कर रहे हैं उसका जो डॉक्यूमेंट्स है, सपोज आपके पास अपॉइंटमेंट लेटर होगा, सैलरी स्लिप होगा, वेज स्लिप होगा, जो भी हो, मतलब जिसमें आपका PF डिडक्शन हुआ है बट जमा नहीं किया, कुछ डॉक्यूमेंट्स मतलब verification के लिए, उसका इन्वेस्टिगेशन के लिए वो डॉक्यूमेंट्स आपको उसी मेल में सेंड करना है। या तो आप जो portal को मतलब Grievance वाला जो portal होता है उसमें भी आप देखेंगे वहाँ पे भी upload का ऑप्शन होता है, तो वहाँ पे मेल का भी ऑप्शन देता है और upload का भी ऑप्शन देता है। तो आपके पास जो मैसेज आएगा ऐसे ही आपको upload करना है या तो मेल में भेजना है। तो उसका प्रोसेस मैं आप लोगों को इस वीडियो में भी दिखाऊंगा। तो वीडियो अगर अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और कमेंट्स करिए। और आप अगर मेरे चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए कि मेरा दूसरा वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहले आ जाए। तो देखिए मैं ये portal को खोल लिया हूँ। पिछले दिन हम लोग क्या किया था, register Grievance जो है यहाँ पे क्लिक करके हम लोग उस मतलब अपना complaint को रजिस्टर किया था। बट आज हम लोग को वो नहीं करना है, आज हम लोग को देखना है व्यू स्टेटस, क्योंकि आपके पास वो मैसेज आ गया तो यहाँ पे व्यू स्टेटस में मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। यहाँ पे देखिए क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जहाँ पे आपके पास जो मैसेज आया, या तो आप पिछले वीडियो में जैसे देखा था complaint रजिस्टर करने के बाद आपके पास एक Registration नंबर आया है, तो आपके पास जो Registration नंबर आया तो उसको आपको यहाँ पे इनपुट करना है। तो वो नंबर को आप इनपुट कर दीजिए यहाँ पे, मैं आप लोगों को एक बार दिखाने के लिए कर रहा हूँ। तो आप लोग भी ऐसे ही कर देंगे इनपुट करने के बाद।
देखिए यहाँ पे इनपुट करने के बाद आपको मोबाइल नंबर मांगेगा, आपको जो रजिस्टर्ड नंबर है वो नंबर आपको यहाँ पे इनपुट करना है। वो देने के बाद यहाँ पे देखिए कैप्चा में जो सिक्योरिटी कोड दिख रहा है वो भी आपको देना है। कैप्चा में सिक्योरिटी कोड देने के बाद यहाँ पे सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद देखिए आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। देखिए मेरा यहाँ पे एक्चुअली कंप्लेन जो था, मैं आप लोगों को जो बोल रहा था, मतलब यहाँ पे सबमिट करने के बाद आपसे कुछ इंटरोगेशन, मतलब आपका कुछ कमेंट्स अगर कुछ करना है तो आप लोग यहाँ पे कमेंट्स करके यहाँ पे डाल सकते हो, ऑप्शन आएगा। एक्चुअली मेरा कमेंट्स यहाँ पे मैं डाल दिया तो इसलिए मेरा कोई रेटिंग मांग रहा है। तो आप लोगों के पास ऐसे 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 आएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर दिखाएगा, उसके बाद नेम ऑफ complaint दिखाएगा जैसे मैं दिखा रहा हूँ, डेट ऑफ रिसिप्ट यहाँ पे दिखाएगा, और करंट स्टेटस है मेरा केस डिस्पोज ऑफ, मतलब मैं यहाँ पे कमेंट्स करके बोल दिया हूँ कि मैं डॉक्यूमेंट्स भेज दूँगा। तो आप लोगों के पास भी यहाँ पे कमेंट्स करके कुछ आप लोगों से मांगेगा तो आप लोग भी कुछ कमेंट्स करके दे सकते हैं, आपका as you wish, as per your choice, जो भी आपका मन में है। तो यहाँ पे देखिए उसके बाद आपके पास एक mail id भी ये लोग देगा। देख, यहाँ पे मैं mail id पढ़ के सुना देता हूँ। यहाँ पे देखिए employee feedback at the rate E P F India dot gov dot in. तो यहाँ पे आप लोगों को जो डॉक्यूमेंट्स है, मतलब अपॉइंटमेंट लेटर, सैलरी स्लिप या वही स्लिप, जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट्स है, क्योंकि PF काटा है, डिडक्शन जो किया है उसका तो डॉक्यूमेंट्स चाहिए, ये लोग इन्वेस्टिगेशन कर लेंगे। यहाँ पे देखिए एक्शन टेकन बाई, यहाँ पे ऑफिसर का नेम भी दे रहा है, यहाँ पे एड्रेस भी दिया है, कहाँ से ये एड्रेस लिया गया, फ़ोन नंबर भी दिया है। तो आप लोग चाहे तो फ़ोन में भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं ऑफिसर से, और मेल तो आपको करना ही है। और कभी-कभी देखिए मेल के साथ अगर नहीं आता है तो मेल नंबर देने से आपको यहाँ पर देखिए इसका बाजू में अपलोड ग्रीवेंस डॉक्यूमेंट्स बोल के है, तो आप लोग अपलोड ग्रीवेंस डॉक्यूमेंट में भी अपलोड कर सकते हैं। बट मैं क्या किया, मेरे पास बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स है यहाँ पे अगर नहीं सबमिट कर सकते, इसलिए मैं यहाँ पे जो mail id दिया है employee feedback at the rate E P F India dot G O V dot in, ये जो एम्प्लॉई का जो फीडबैक देने के लिए जो mail id दिया है, तो मैं इसमें मेल कर दिया ऑलरेडी। तो आप लोगों का भी ये मतलब Registration जब हो जाता है कंप्लेंट्स, उसके बाद फोर्टी एट आवर्स के अंदर आपके पास जो Registration मतलब जो फाइनल डिसीजन का जो आएगा, तो आप लोगों को भी ऐसे करके डॉक्यूमेंट्स भेजना है और अपलोड करना है। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे, तो ये वीडियो को मैं यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। और आप लोगों को ये mail id भी मैं नीचे लिंक में दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, और जो portal जो है जहाँ पे पिछले वीडियो में मैं दिया था, इस वीडियो में मैं लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो इस वीडियो को मैं यहाँ पे ख़त्म करता हूँ।